सो हेलो गाइस, इस वीडियो में हम Soul Land सीरीज के एपिसोड 256 को डिटेल में एक्सप्लेन करने वाले हैं। अब जैसे ही वीडियो शुरू होता है तो हमें Tang san को दिखाया जाता है। Deep sea demon whale king के पर्पल एनर्जी ने Tang san के सभी अंगों को बांध दिया था और बहुत ही तेजी से गहरे समुद्र के अंदर खींच कर ले जा रहा था। Tang san का हाओ तियान हैमर उसके हाथों से चिपका हुआ था और उसमें से लगातार डेथ गॉड डोमेन का मर्डरस ऑरा Tang san के बॉडी में फैल रहा था। अब जैसे ही Tang san को महसूस होता है कि deep sea demon whale king का पर्पल सॉल बॉडी उसे निगलने वाला है, वैसे ही Tang san खुद को छुड़ाने की भरपूर कोशिश करता है, लेकिन वो खुद को पर्पल एनर्जी से नहीं छुड़ा पाता है। Tang san का बायां हाथ लॉक होने के कारण हिल भी नहीं रहा था, लेकिन उसके हाओ तियान हैमर से डेथ गॉड डोमेन का मर्डरस ऑरा लगातार फैलता जा रहा था। Tang san इस मर्डरस ऑरा से होने वाले पेन को कंट्रोल नहीं कर पा रहा था। वो समझ चुका था कि उसका डेथ गॉड डोमेन म्यूटेट हो चुका है और ये अपग्रेड होकर अपने पीक लेवल तक पहुंच चुका है। वैसे फिलहाल के लिए Tang san को मालूम नहीं है कि उसका डेथ गॉड डोमेन अब असुरा डोमेन बन चुका है। खुद को बचाने का कोई रास्ता नहीं मिलता देखकर Tang san अपने असुरा डोमेन को रिलीज कर देता है। असुरा डोमेन से टकराते ही deep sea demon whale king का सॉल बॉडी डिस्ट्रॉय हो जाता है। इस क्रिटिकल सिचुएशन में असुरा डोमेन को इस्तेमाल करने के कारण Tang san के बॉडी में बहुत ही तेज ऊर्जा का बहाव होने लगता है। असुरा डोमेन का मर्डरस ऑरा Tang san के सभी सॉल बोन्स पे अपना कब्जा जमाने की कोशिश करता है। Titan giant of left arm soul bone से होते हुए यह मर्डरस ऑरा Tang san के लेफ्ट लेग सॉल बोन पे अपना कब्जा जमा लेता है। Tang san के असुरा डोमेन का रेड एनर्जी बहुत ही तेजी से सभी सॉल बोन्स की ओर बढ़ रहा था। इसे देखकर सी गॉड का डिवाइन एनर्जी भी एक बार के लिए घबरा गया था, लेकिन सी गॉड का डिवाइन एनर्जी इतनी आसानी से सॉल बोन्स का कंट्रोल छोड़ने वाला नहीं था। सी गॉड का प्योर गोल्डन लाइट गर्म और पवित्र था, जबकि असुरा डोमेन का रेड एनर्जी लाइट भीषण ठंडा और क्रूर था। सी गॉड लाइट की एनर्जी और असुरा डोमेन की एनर्जी को इस तरह से आपस में लड़ता देखकर Tang san खुद से कहता है कि इन दोनों पावरफुल एनर्जी ने मेरे सभी सॉल बोन्स को युद्ध का मैदान बना दिया है। ऐसा लगता है कि ये दोनों इन पर अधिकार करने के लिए अंत तक लड़ने वाले हैं। Tang san को महसूस हो रहा था कि ये दोनों गॉड लेवल एनर्जी आपस में टकरा कर उसकी बुरी हालत करने वाले हैं। अब Tang san को इतनी बुरी कंडीशन में फंसा देखकर deep sea demon whale king का सॉल बोन इस मौके का फायदा उठाने की कोशिश करता है और Tang san पे मरते दम तक दबाव बनाने के लिए torso soul bone deep sea demon whale king के डेड बॉडी को तोड़कर बाहर निकलता है। ये देखकर Tang san थोड़ा घबराते हुए कहता है कि ये तो deep sea demon whale king के डेड बॉडी से निकला टोर्सो सोल बोन है, जो मेरे आखिरी सोल बोन की जरूरत को पूरा करेगा, लेकिन ये मेरी मर्जी के बिना इतनी जल्दी बाहर कैसे आ गया?
Deep sea demon whale king का टोर्सो सोल बोन जैसे ही Tang san के बॉडी से जुड़ता है, वैसे ही बहुत ही तेज एनर्जी का दबाव Tang san के ऊपर बढ़ जाता है। Deep sea demon whale king की आत्मा ने सोचा था कि वो Tang san को सोल रिंग और सोल बोन एब्जॉर्ब करने के दौरान दबाव बनाकर खत्म कर देगा, लेकिन यहाँ पे Tang san एक अलग ही चाल चल देता है। जो शुरुआत में Tang san की बॉडी में अपना कंट्रोल जमाना चाहते थे, वो अब deep sea demon whale king के टोर्सो सोल बोन में बिजी हो गए थे। अब इस मौके का फायदा उठाते हुए Tang san अपने मेंटल पावर का इस्तेमाल करता है और सीगो ट्राइडेंट को ऊपर की ओर शूट कर देता है। सीगो ट्राइडेंट एक निश्चित दूरी पर जाकर रुक जाता है और फिर समुद्र की ऊर्जा का इस्तेमाल करके सीधा हाउतियन हैमर से जा टकराता है। Tang san जानता था कि भले ही रेड एनर्जी कितना भी स्ट्रांग क्यों ना हो, समुद्र में वो सी गॉड की पावर को ज़्यादा देर तक नहीं रोक पाएगा। सी गॉड ट्राइडेंट से टकराते ही असुरा डोमेन का मर्डरस ऑरा धीरे धीरे कम होने लगता है और सी गॉड का डिवाइन पावर धीरे धीरे जीतने लगता है। अब जैसे जैसे समय बीतता जाता है, वैसे ही सी गॉड का डिवाइन पावर स्ट्रांग होता जाता है। Tang san को खतरे से बाहर आता देखकर deep sea demon whale king का वाटर ड्रैगन सोल दोबारा से उस पर अटैक करने की कोशिश करता है, लेकिन इस बार सी गॉड का डिवाइन एनर्जी और असुरा डोमेन का मर्डरस ऑरा उस पर्पल ड्रैगन को एक साथ दबा देता है, जिसकी वजह से Tang san के चारों ओर एक गोल्डन कलर का साउंड रिंग क्रिएट होने लगता है। समुद्र के ऊपर सभी श्रेक्स Tang san का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। शावू को चिंतित होता देखकर निंगरोंगरोंग उसके पास जाती है और उसे रिलैक्स फील कराते हुए कहती है कि वो ज़्यादा चिंता ना करे, ब्रदर सैन सही सलामत होंगे। निंगरोंगरोंग की बात सुनकर शावू को थोड़ा कंफर्टेबल फील होता है। अब अचानक इसी समय समुद्र में बवंडर क्रिएट होता है और सी गॉड लाइट सीधा समुद्र से बाहर निकलता है। ये देखकर सभी श्रेक्स राहत की सांस लेते हैं और एक्साइटेड होकर उस गोल्डन लाइट की ओर देखने लगते हैं। वो गोल्डन लाइट एकजुट होकर एक गोल्डन कलर का साउंड रिंग क्रिएट कर देते हैं। इस गॉड लेवल साउंड रिंग में असुरा डोमेन से मिलता जुलता एक पैटर्न दिखाई पड़ता है। अब समुद्र में उठते भंवर के साथ Tang san बाहर आ जाता है और अपने हाउतियान हैमर के सभी साउंड रिंग्स को रिलीज कर देता है। Tang san के चार ब्लैक और चार रेड कलर के साउंड रिंग्स एक के बाद एक बाहर आ जाते हैं। इसके बाद आसपास के एनवायरनमेंट और समुद्र के पानी से हाउतियान हैमर का नाइन्थ साउंड रिंग क्रिएट होने लगता है, जिसे देखकर Tang san कहता है ये तो दस लाख साल का साउंड रिंग है, लेकिन ये बिल्कुल एंजल गॉड क्यान रेंजू के गॉड लेवल साउंड रिंग की तरह दिखाई पड़ता है, लेकिन इसमें कोई भी स्ट्रॉन्ग डिवाइन ऑरा मौजूद नहीं है। इसके विपरीत मेरे हाउतियान हैमर के गोल्डन रिंग में एक गहरा मर्डरस ऑरा है।
अब Tang san के इतना कहते ही deep sea demon whale king का गोल्डन शैडो सीधा आसमान की ओर बढ़ता है और फिर आसमान से गॉड लेवल मर्डरस ऑरा Tang san के नाइन सौ रिंग के ऊपर गिरता है। इस मर्डरस ऑरा से हाओतियान हैमर के बाकी सौ रिंग्स भी जगमगा उठते हैं। Tang san को छोड़कर इस गॉड लेवल सोल रिंग को बाकी श्रेक्स ने पहली बार देखा था और इसके साथ ही इस गॉड लेवल सोल रिंग के प्रेशर को फील करते हुए ऑस्कर कहता है कि ब्रदर सैन का सोल रिंग बहुत ही अजीब दिखाई पड़ रहा है। इस गॉड लेवल सोल रिंग को देखते हुए दायमुबाई भी बोल पड़ता है कि क्या ये मिलियन ग्रेड का सोल रिंग है। अब Tang san को सक्सेसफुल होता देखकर शावू कहती है कि Tang san ने नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया है। वो deep sea demon whale king के 10 लाख साल के सोल रिंग को एब्जॉर्ब करने में कामयाब रहा है। शावू के इतना कहते ही Tang san के ऊपर सीगोड लाइट गिरता है और अनाउंसमेंट होता है कि Tang san ने अपना 8 ट्रायल कंप्लीट कर लिया है और उपहार के तौर पर उसका सी गॉड इंटरेस्ट लेवल 30% बढ़ाया जाता है। टोटल इंटरेस्ट लेवल 99% हो गया है। इस अनाउंसमेंट के साथ ही Tang san का सोल पावर 97 लेवल से बढ़कर 99 लेवल हो जाता है। इसके बाद सीगॉड लाइट शावू के ऊपर गिरता है और शावू का फर्स्ट रेड 9 ट्रायल का रेड मार्क शाइन करने लगता है। शावू हवा में फ्लोट होते हुए Tang san के पास पहुंचती है। इसके साथ ही शावू के लिए अनाउंसमेंट होता है कि शावू ने भी 8 ट्रायल को पास कर लिया है और उपहार के तौर पे उसके इनाम को दुगना किया जाता है। ये अनाउंसमेंट सुनने के बाद Tang san शावू के साथ नीचे आता है और सभी से कहता है कि उसका सोल पावर 2 लेवल्स को ब्रेक कर चुका है और इस समय उसका सोल पावर 99 लेवल पे पहुंच चुका है। ये सुनकर सभी श्रेक्स खुश हो जाते हैं। इसके बाद दाइमुबाई Tang san की प्रशंसा करते हुए कहता है, बहुत बढ़िया Tang san, हमने अभी कुछ समय पहले देखा था कि deep sea demon whale king का सोल बोन उसकी बॉडी से टूटकर सीधा पानी के अंदर चला गया था। हमें पता नहीं चल रहा था कि अंदर क्या हो रहा है, हमें बस तुम्हारी चिंता हो रही थी। ये बात सुनकर Tang san को अच्छा महसूस होता है और वो मन ही मन मुस्कुराते हुए सोचने लगता है कि टोर्सो सोल बोन का अचानक दिखाई पड़ना वाकई में अजीब था। ऐसा लगता है कि कोई शक्ति मेरी सहायता कर रहा है और शायद ये मेरे डेथ गॉड डोमेन के म्यूटेशन से जुड़ा है। ऐसा सोचकर Tang san अपने लेफ्ट हैंड की ओर देखने लगता है। अब इसी समय ऑस्कर कुछ सोचते हुए कहता है कि मुझे भली भांति याद है कि जब 7 ट्रायल पूरा हुआ था तब Tang san का सी गॉड इंटरेस्ट पहले से ही 85% था और अब ये केवल 99% है।
30% सी गॉड इंटरेस्ट बढ़ने के कारण Tang san का वास्तविक सी गॉड इंटरेस्ट 115% होना चाहिए था। ऑस्कर के बात पे गौर करते हुए Tang san अपने बेजान सी गॉड ट्राइडेंट की ओर देखते हुए कहता है कि मुझे डर है कि मेरा सी गॉड इंटरेस्ट का सी गॉड के टूटे हुए दिल से कुछ लेना देना हो सकता है। ये सुनकर निंग रोंग रोंग चिंता करते हुए कहती है कि ऐसी स्थिति में तो थर्ड ब्रदर के नाइन ट्रायल में कोई बदलाव हो सकता है, क्या ये चिंता का विषय नहीं है? निंग रोंग रोंग की बात में तर्क था, इसलिए Tang san इस बात की गंभीरता को समझते हुए कहता है कि मुझे इस बारे में तब तक पता नहीं चलेगा जब तक हम सी गॉड आइलैंड पहुंचकर सीनियर बोसाक्षी से इस बारे में पूछ ना ले। इस वक्त मेरे ग्रेट ग्रैंडफादर तांगचिन भी सी गॉड आइलैंड में होने चाहिए, इस मामले में वे भी मेरी मदद करेंगे। इतना कहकर Tang san तुरंत अपना मूड बदल लेता है और अपने दोस्तों से पूछता है कि deep sea demon whale king के एनर्जी को एब्जॉर्ब करने के बाद उन्हें क्या रिजल्ट मिला है। अब इसका जवाब देते हुए दाइमुबाई कहता है कि मेरा सॉल पावर 88 लेवल पे पहुंच गया है। जुजू चिंग और माहुंगजुंग का सॉल पावर लेवल 86 हो गया है। निंग रोंग रोंग 87 लेवल पे पहुंच गई है और ऑस्कर का सॉल पावर लेवल 85 हो चुका है। पांचों श्रेक्स का सॉल पावर रिजल्ट बहुत ही अच्छा था और Tang san बहुत ही खुश नजर आ रहा था। अब Tang san को खुश होता देखकर शावू कहती है कि deep sea demon whale king की ताकत वाकई में बहुत ज़्यादा अधिक थी। मेरी सॉल पावर भी 80 लेवल तक पहुंच गई है और मैंने जो एनर्जी एब्जॉर्ब की है वो अभी भी समाप्त नहीं हुई है। जब मुझे मेरी 8 साउल रिंग मिलेगी तो मैं और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाऊंगी। भविष्य में अगर तुम किसी मुसीबत में पड़ जाओ तो मैं भी तुम्हारी सहायता कर सकती हूँ। ऐसा कहकर शाहू Tang san को प्यार से निहारने लगती है। शाहू की प्यार भरी बातें सुनकर Tang san खुश हो जाता है और प्यार से उसका सर सहलाने लगता है। अब इसी समय शाओबाई आगे आती है और Tang san को धन्यवाद करते हुए कहती है, मास्टर Tang san, मैंने और मेरे क्लैन मेंबर्स ने भी आपके द्वारा साझा की गई एनर्जी को एब्जॉर्ब किया है। मानव जाति में एक कहावत है कि हमें उपकार का बदला उपकार से चुकाना चाहिए। ऐसा कहकर शाओबाई Tang san को दो अनमोल उपहार भेंट करते हुए कहती है कि ये deep sea demon whale king के सर से निकला बहुमूल्य खजाना है। मुझे विश्वास है कि आप इससे निराश नहीं होंगे। ये सुनहरा गोला deep sea demon whale king का ब्रेन है। एक लाख साल से अधिक वर्षों तक कल्टीवेशन करने वाले समुद्री सॉल बीस्ट का ब्रेन एक विशेष औषधीय सामग्री में विकसित होने लगता है, जिसमें असीम ऊर्जा भरी होती है। इस दूसरे वेल मोती के बारे में मुझे कुछ भी पता नहीं है कि यह क्या कर सकता है, लेकिन यह निश्चित रूप से एक अनमोल खजाना है जो deep sea demon whale king के 10 लाख वर्षों की कल्टीवेशन का परिणाम है। शायद ये सी गॉड के विरासत को हासिल करने में आपकी मदद कर सकता है। इन दो अनमोल खजाने को देखकर और उनकी विशेषता को सुनकर सभी श्रेष्ठ चकित रह जाते हैं। इन दो बहुमूल्य खजाने को खुशी खुशी अपने विशफुल ट्रेजर पर्स में रखते हुए Tang san शाओबाई को thank you कहता है। इसके बाद वो सभी से कहता है कि लास्ट ट्रायल देने के लिए सी गॉड आइलैंड जाने का समय हो चुका है। Tang san के इतना कहते ही सभी श्रेक्स व्हाइट डेविल शार्क्स के ऊपर सवार हो जाते हैं और सीधा सी गॉड आइलैंड की ओर जाने लगते हैं।